This video is sponsored by V-Guard.
Madhya Pradesh में, राजस्थान में तो bjp congress congress जो है bjp के ही खिलाफ लड़ रही थी ना, लेकिन आपने congress के खिलाफ भी उम्मीदवार उतार दिए। ठीक है, लेकिन ये सियासत में चलता है। Danish Qureshi, क्या आप ये स्वीकार कर पाए कि भाई BRS के साथ साथ आपको भी तेलंगाना की जनता ने खारिज कर दिया?
देखिए, मुझे लगता है कि अभी तक जो कोई भी आंकड़े आ रहे हैं, आंकड़े देखना, सोचना, उन पर अपना व्यू स्टैंड बनाना तमाम लोगों का अधिकार है।
हम्म।
जितने भी आपके व्यूअर्स हैं, जितने भी पैनल में जो बैठे हैं लोग, उनको समझने वाले, जानने वाले, मानने वाले लोग हैं। लेकिन हमें ये बिल्कुल साफ तौर पे बिल्कुल क्लियर है कि शायद एक आध सीट का फर्क हो सकता
Rahul Rahul.
तन के साथ मन को जगाओ वी गार्ड वाटर हीटर्स के संग। We guard.
है, इससे ज्यादा और कुछ नहीं होगा। हम नौ में से आठ या पूरी नौ ही सीटें लेकर आएंगे। ये बात बिल्कुल साफ तौर पर आपको कल रिजल्ट के बाद समझ में आ जाएगी। रह गई बात के जो बातें हो रही हैं,
मसला नहीं है जहां नौ सीटों पर आप लड़ रहे हैं, ये उससे भी आगे का मसला है। 119 सीटें, उनमें से नौ सीटें तो आप लड़ रहे थे, 110 सीटों पर BRS को आपने सपोर्ट दिया, तो BRS भी खारिज हो गई, तो साथ साथ आप भी खारिज हो गए।
देखिए, बीआर BRS के जो मा, मामला है उसका तो आप BRS के प्रवक्ता से पूछेंगे तो ज्यादा बेटर है।
हम्म
हमने जिन जगहों पर नहीं लड़ा था वहां हमारी प्राथमिकता ये है और हमने साफ तौर पे कहा कि भाई वहां BRS को समर्थन दिया जाए।
हम्म
लेकिन दिक्कत यहां आके ये खड़ी है कि इतनी बड़ी पार्टी, इंडियन नेशनल congress की मैं बात कर रहा हूं, congress पार्टी पूरा राजस्थान छोड़ के, पूरा मध्य प्रदेश छोड़ के, छत्तीसगढ़ में तो चलिए ठीक है कि वहां आ, मामला क्लियर था, लेकिन ये सब कुछ छोड़ के पूरी ताकत के साथ वो पूरे हैदराबाद को और बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब और अकबर साहब को घेरने में लगी हुई थी। आप देखिए कि एक तरफ, सुनिए सुनिए
हम्म नहीं तो राजस्थान और राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ नहीं लड़ा congress ने, ऐसा कह रहे हैं आप?
सुनिए सुनिए, नहीं नहीं, मैं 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 कंप्लीट कर लूं।
हम्म
अब यहां देखने, जब देखने वाली जो बात है ना, मुझे ये लगता है कि मैं बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की पार्टी का वो सिपाही हूं जिसके सामने एक तरफ तो मोदी जी, योगी जी, अमित शाह, तमाम लोग उनके खिलाफ मोर्चा खोल के बैठे हैं और दूसरी तरफ आप देख लीजिए पूरी congress उसमें काम में लगी है। तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जो राजनीतिक ताकत है उसमें इजाफा हुआ है।
हम्म
रह गई बात जीत और हार की, तो जीत और हार तो कल जब रिजल्ट आ जाएंगे उसके बाद पता चलेगा कि congress या आईएनडीए का स्टेटस कहां आके खड़ा है। और उसके बाद bjp भी अकेली तो नहीं लड़ेगी, bjp को भी तो साथ में अलायंस लेने पड़ेंगे।
हम्म
मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं वो ग्राफ bjp का गिरने वाला है। ये बड़ा बड़ा डिजास्टर कल शायद होगा।
कल कल तो कल पर छोड़ रहे हैं आप।
This video is sponsored by V-Guard.